Hello friends, welcome to Knowledge Mall. आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं संविधान में भारतीय संविधान का निर्माण एवं उसकी विशेषताएं से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपको आने वाले जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम है जैसे कि BPSC, Bihar SSC या फिर Bihar Daroga Mains हो, जितने भी जनरली कॉम्पिटेटिव एग्जाम है उन सब में ये आपको हेल्प करेगी। और उम्मीद करती हूँ कि इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो सारे के सारे आपके सॉल्व हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप चाहे तो इसे टेस्ट के तौर पर भी लगा सकते हैं और हाँ, इसकी जो PDF है आपको हमारे वेबसाइट पे दे दी जाएगी, वहां से आप इसे Download कर सकते हैं। क्वेश्चन है पहला कि संविधान सभा के गठन के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा हुआ था? आंसर हो जाएगा इसका option number B, M N Roy के द्वारा। भारत के संविधान सभा का गठन का विचार सर्वप्रथम जो है 1934 में एम एन राय के द्वारा रखा गया। अगला क्वेश्चन कि भारत के लिए संविधान की रचना हेतु संविधान सभा का विचार सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? आंसर हो जाएगा option number C, Swaraj party ने 1934 में। नेक्स्ट है क्वेश्चन, ब्रिटिश सरकार द्वारा किसे 1942 में संविधान निर्माण हेतु भारत भेजा गया? आंसर हो जाएगा option number D, sir Stafford Cripps को। ब्रिटिश सरकार के द्वारा 1942 में क्रिप्स मिशन को जो है सर स्टेफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में भारत भेजा गया। अगला है क्वेश्चन कि भारत में साम्यवाद के जनक कौन माने जाते हैं? आंसर हो जाएगा option number C, M N Roy को। क्वेश्चन है कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 9 दिसंबर 1946 को प्रथम बैठक हुई थी और अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को हुई थी। अगला है क्वेश्चन कि निम्न में कौन सा कथन सत्य है? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, केवल एक और तीन सत्य है। एक में है कि उद्देश्य प्रस्ताव 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया गया, ये सही है। फिर है कि इस प्रस्ताव को 22 जनवरी 1947 को सर्वमान्य रूप से स्वीकार किया गया, ये भी ऑप्शन सही है। सेकंड कहता है कि उद्देश्य प्रस्ताव को मोतीलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था, तो ये गलत है क्योंकि उद्देश्य प्रस्ताव को जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था।
अगला है क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निर्माण के समय संवैधानिक सलाहकार यानी कि कानूनी सलाहकार कौन थे? आंसर हो जाएगा option number C, B N Rao. Question है, संविधान के प्रथम अधिवेशन में सर्वमान्य रूप से अस्थायी अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया था? आंसर है इसका option number B, doctor Sachchidanand Sinha को। अगला है क्वेश्चन कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कब चुना गया? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 11 दिसंबर 1946 को। क्वेश्चन है अगला कि भारतीय संविधान के निर्माण के समय संविधान का उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? आंसर हो जाएगा option number A, H C Mukherjee. और हाँ, यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि संविधान सभा के दो उपाध्यक्ष थे, एच सी मुखर्जी और थे वी टी कृष्णामाचारी। तो चूंकि वो ऑप्शन में नहीं है तो आपका आंसर ये होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, भारतीय संविधान की रचना में निम्न में से किसने सर्वाधिक गंभीर प्रभाव छोड़ा है? आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भारत सरकार अधिनियम 1935। अगला है कि भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? आंसर हो जाएगा option number B, cabinet mission plan 1946। Next है, संविधान सभा का सचिव किसे नियुक्त किया गया था? आंसर हो जाएगा option number C, H V R Iyengar को। नेक्स्ट है कि संविधान सभा का मुख्य प्रारूपकार चीफ ड्राफ्टमैन किसे नियुक्त किया गया था? आंसर हो जाएगा option number B, L N Mukherjee को। नेक्स्ट है क्वेश्चन, संविधान सभा द्वारा निम्न में से किसे प्रतीक यानी कि मुहर के रूप में अपनाया गया? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, हाथी को। क्वेश्चन है कि भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, 22 जुलाई 1947 को। नेक्स्ट है क्वेश्चन, भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को कब अपनाया?
आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, 24 जनवरी 1950 को। और हाँ, राष्ट्रीय गान और राष्ट्रीय गीत को भी 24 जनवरी 1950 को ही अपनाया गया और 24 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को प्रथम राष्ट्रपति के रूप में चुना गया। अगला क्वेश्चन कि भारत के संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन। नेक्स्ट है, भारत की संविधान सभा ने राजकीय चिन्ह कब से अंगीकृत किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिला सदस्य थी? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, 15 सदस्य। नेक्स्ट है, भारत का संविधान कब पूर्ण रूप से तैयार हो गया? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान पूरी तरह से तैयार हो गया और इसी दिन भारत के लोगों ने संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित किया और पारित भी इसी दिन किया गया। 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से संविधान को लागू कर दिया गया। अगला है क्वेश्चन कि डॉक्टर बी आर आम्बेडकर की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, सात सदस्य। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि संविधान सभा द्वारा स्थापित मूल अधिकारों और अल्पसंख्यकों हेतु सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सरदार पटेल। और इस समिति की दो उप समितियां थी, एक मूल अधिकार और एक अल्पसंख्यक। तो मूल अधिकार उप समिति के अध्यक्ष जेवी कृपलानी और अल्पसंख्यक उप समिति के अध्यक्ष एच सी मुखर्जी थे। क्वेश्चन है कि वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग किसने की थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन कि संविधान सभा के बहिष्कार में मुस्लिम लीग का क्या उद्देश्य था?
आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कि वह मुस्लिमों के लिए एक अलग संविधान का निर्माण करना चाहती थी। अगला क्वेश्चन कि संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय लिया गया क्योंकि? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि कांग्रेस ने इस दिन को 1930 में स्वतंत्रता दिवस समारोह के रूप में मनाया था। अगला है क्वेश्चन कि भारतीय मूल संविधान में शामिल थे। आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 22 भाग एवं 8 अनुसूचियां। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि बी आर आम्बेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था। आंसर है option number B, Bombay presidency से। क्वेश्चन है कि संविधान निर्मात्री परिषद की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? आंसर है option number C, J V Kripalani. Question है कि भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? Answer option number B, B R Ambedkar. Question है नेक्स्ट कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे दिया गया है कि कार्यकारी समिति के अध्यक्ष के रूप में दिया गया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तो ये गलत है क्योंकि कार्यकारी समिति के जो अध्यक्ष थे वो के एम मुंशी थे। बाकी के तीन ऑप्शन सही हैं। मसौदा समिति के बी आर आम्बेडकर, संघ शक्ति समिति के जवाहरलाल नेहरू और संघीय संविधान समिति के जवाहरलाल नेहरू थे। क्वेश्चन है अगला कि निम्न में से कौन प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जवाहरलाल नेहरू। इसमें जान लीजिए कि प्रारूप समिति का जो गठन वो 29 अगस्त 1947 को हुआ था, ये भी कई बार Exam में पूछा गया है। इसमें सात सदस्य थे, सभी के नाम याद रख लीजिए तो आपको छांटने में आसानी होगी। Doctor B R Ambedkar, N Gopalaswami Ayyangar, Alladi Krishnaswami Ayyar, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, N Madhav Raj और टी टी कृष्णमाचारी। क्वेश्चन है अगला कि भारतीय संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी किनके द्वारा?
आंसर है इसका option number B, doctor Sachchidananda Sinha के द्वारा। अगला है क्वेश्चन कि संविधान सभा का प्रथम प्रारूप किसने तैयार किया था? Answer option number B, V N Rao ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि निम्न में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? आंसर है option number A, William Wood. बाकी पैथिक लॉरेंस, स्टेफोर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर ये तीनों कैबिनेट मिशन के सदस्य थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी विशेषता भारतीय संविधान की नहीं है? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे दिया गया है कि अलिखित व विस्तृत संविधान, तो ये गलत है क्योंकि भारतीय संविधान की विशेषता वो लिखित है और विस्तृत संविधान है। क्वेश्चन है कि नेक्स्ट की भारत के संविधान के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? आंसर है इसका option number B, doctor B R Ambedkar को, और इन्हें आधुनिक मनु की भी संज्ञा दी गई है। क्वेश्चन है कि संविधान सभा द्वारा प्रारूप समिति के प्रारूप को अंतिम रूप प्रदान किया गया। आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, तृतीय वाचन के बाद। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि संविधान सभा के कितने सदस्यों ने अंतिम रूप से संविधान पर हस्ताक्षर किए? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, दो सौ चौरासी सदस्य। तो ये 39 क्वेश्चंस थे संविधान की विशेषताएं एवं रचना से संबंधित, और आई थिंक कि आप लोगों ने जो टेस्ट लगाया होगा उसमें स्कोर काफ़ी अच्छा रहा होगा, एंड आई होप कि ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। तो अगर वीडियो पसंद आया तो please like, comment and share करना ना भूलें। धन्यवाद।